हाई गाइज आज हम लों बात करेंगे कि इंजिनियर का क्याटेगिरी जो हम लोग बहार गॉल्फ कंट्री में कोई भी देश हम लो जाता है साओधी दुबाई या कतर या उमान कोई जो भी है वहाँ हम लोग आपना मुलग से इंजिनियरिंग कम्लेट करके कोई डिप्लमा क तो आपना जब नकरी के लिए वह गयद्ब कॉंट्री जाता है तो गयद्ब कॉंट्री में हम लोग जाता है इंजीनिएर लेबल पर इंजीनियर पढ़ाहि सबका सेम होता है लेकिन अभी हम लोग जॉब का टाइम पर सबका ग्यार्प सेम औहें, एक डौर कैटेगिरी उश्य में होता है ज्यादा तरफ तो ज्यादा कमपाणी में जो बड़ा बड़ा एक अश्य वाट बात ने बात बूर्चा कमपाणी ऑभी कीस्त लेबल का होता है जिर मुझे जनकरी नहीं है लेकिन जो बड़ा कमपानी स्टांडर कमपानी है उसमें दो कैटेगरी होता है इंजिनियर रखा तो इंजिनियर जो होता है जुनियर लेबल का इंजिनियर एक होता है और बाकी मिट्रेल का उपर, मीटिंग का उपर, इंस्वेक्शन का उपर, इसके उपर बहुत सारे काम होता है, अफिस्याली में सही है, तो उनका क्या होता है? ओस जुनियर और शिनियर किस के लिए हो जाता है? देखिये, कोई भी इंजिनियर अपना मुलक से गल्प आता है, गल्फ में कभी वो काम नहीं किया है बास आपना एजुकेशन कंप्लीट करके वो इधर गल्फ कंट्रे आ गया तो वो आएगा जुनियर में शीनियर में वो नहीं आ सकता है अपना मुलक में भले वो पांच साल भी काम करें कोई प्रजक का अंदर या कोई मेंटेनेंस नहीं है तो वो थोड़ा जुनियर में लेखा आ जाने के बाद आप लोग को क्या हो जाता है कि उस टाइम प्याकेज अलग अलग हो जाता है जैसे हमारा सालरी प्याकेज होता है कि हमको बाहर रहने के लिए दो हजार दिएगा 2000 1000 और बाकिया हमारा सालरी जो होगा यह 59 जीनियर इंजीनियर का सालरी सकाता है 300000 से 6000 होता है उसका बाद में कमपानी और 2000 देता है आक्वमेडिशन के लिए किस कमपानी 500 याओर डेता है कि आपको ट्रांसपोड के लिए जैसे आप कार है, कार में आप ओयल डल के आ सकता है या आपको जो मेट्रो और राटी बस गोबर्मन्ट का जो है वो आप उसमें यूज करके टैक्सी करके आप आपका ड्यूडी कर सकता है तो यह जो पैकेज होता है उसमें यह सालरी रहता है और बड़ा जो सिनियर जो हमारा इंजिनियर होता है, senior engineer कि इसको बोलता है कि जिनका बीटेक होगा और अपना मुलग में बीटेक अच्छा कोर्स करके अच्छा मार्क में पास करके उनका जो certificate है वो आटिस्टेशन जरूर होना चाहिए, आटिस्टेशन होने का बाद उनको थोड़ा वेलो और बढ़ जाता है और उनका काम भी वह हिसाब से होता है कि जब senior में आएगा उनको side का जो project engineer बोलता है तो project engineer का लेबल में उनको talent होना चाहिए और वो level का काम उनको समालना पड़ेगा प्रोजेक्ट इंजिनियर बोलेगा तो प्रोजेक्ट इंजिनियर है तो आपको ड्राइं डिजाइनी आपको बनाना है प्रोजेक्ट इंजिनियर का यही काम होता है कि जो प्रोजेक्ट का अंदर काम होगा क्लाइंट से डिसक्स करके, क्लाइंट के साथ बात करके, वो हिसाब से वो डिजाइन बनाएगा, जो ड्राप में टीम रहेगा, वो उनका अंटर में रहेगा, ड्रापिंग के लिए जो ड्राइं बनाएगा, और हर चीज का क्वांटिटी काल्कुलेशन करेगा, वो उनका टी यहां 10 हपन्दरहाजार तो ओर टैलेंट आपको मिलने केलिए आपको यहां मिंदीमुम 10 साल काम करना पड़ेगा जुनिय इंजिनियर है तो आपका जो चाहिए जानकारी गुफ होना चाहिए उन्टना models आपको करना चाहिए तब उसका बाद आपको वो चांच मिलेगा लेकिन 10-15 सल आप काम करने का बाद जो जुनियर में आया और जो सिनियर में आयेगा वो तो पहले से तो बीटेक करके आटिसेशन करके शाटिपिकर रखा होगा नहीं तो लोकू कमपानी सिनियर में नहीं सब्सक्राइब करना है कैसे हमारा प्रोजेक्ट को फाइदा करना है कैसे हमारा मेट्री आटिसेशन को मंगाना है तो वह तालेंड उनका अंदर होना चाहिए और उनको प्याकेज मिलेगा मैं आपको बताया कि 10-15 सब्सक्राइब इंजिनियर लोग होता है और उसका बाद उनको रने के लिए जो घर है वापाटमेंट फ्लाट के लिए वह भी पांचाजार अलग दियेगा तो मतरब लगबग पूरा प्यकेज जो है 20 से 25,000 तक उनको मिल जाएगा, तो वो होता है senior level का जो engineer लोग होता है, ओ लोग का है, senior level engineer बोलेगा तो construction manager का same same position उनका होता है, जिमादारी भी होता है, responsibility भी होता है, ओ लोग senior engineer है, तो यही काम है और यही package है senior और junior अंदर में, और आ अपना मुलक में बीटेग भी कर चुका है, आटिस्टेशन भी कर चुका है, फिर भी आप senior में नहीं है, आप आता है, कोई tension लेने का जरूत नहीं है, आप junior में आ जाए, पांच आल यहां काम कीजिए, company change कीजिए, फिर दूसरा company के जाने का time, आप senior engineer के लिए अपलाई चुटी लास्ट में मिल जाता है, उसका पैसा भी मिल जाता है, और जो चुटी रहेंगे, जितना दिने उसका भी पैसा, लिप सालर का इसाब से ओ भी मिल जाएगा, आने जाने का ticket भी हर साल मिल जाएगा, family का साथ में, सही है, तो यहीं सब रहता है, junior और senior engineer का अंदर में, आप लोग को, जो आदमी इधर gospel country में हो सब को मालूम है, मैं जो बताता हूँ, व लोग सब को मालूम है, उलो देखने का बाद लोग समझ आएगा, कि हो यहाँ होता है, छाप्पो बताता है, वह ही बात करता है, लेकिन जो आप लोग देखा नहीं है, कभी मेसिस नहीं किय यही सब इधर होता है यही सब से हम लोग काम करता है और यही सब से हम लोग यहां कमाता है तो यही रहता है जुनियर और सिनियर का अंदर में और बहुत सारे काम भी रहता है जो जुनियर फॉर्मेंट का प्रजेट का साथ ड्राइं का साथ अपना डॉकुमेंट का उपर और इतना सारे डेफरेंश है आप लोग समझ गिया होगा. और मेरा तो यही रहेगा कि जोबी आदमी बीटे लिप्लमा किया है, जो भी डिप्लमा किया है. तो उसको सब आपलों आटिस्टेशन करने के लिए भेज़ दीजिए आपका साटिफिकेट को आटिस्टेट होने का बाद आपको कोई भी कमपानी आसानी से जब मिल जाएगा तो चाली एग वीडियो आपलोग को केसा लगा नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग फिर मिलेंगे फिर बाते करेंगे और आप लोग कल जो कमेंट्स आएगा उसके उपर भी वीडियो बनाने के लिए क्वेसिस करूंगा सही है थैंक्यू सो मॉच